नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
लॉकडाउन के बाद अनलॉक की प्रक्रिया जारी है। इसी प्रक्रिया के तहत अनलॉक फोर के बारे में जल्द ही गृह मंत्रालय गाइडलाइन जारी कर सकता है। सूत्रों के हवाले से कहा जा रहा है कि अनलॉक फोर में भी सरकारी स्कूल, कॉलेज और शिक्षण संस्थानों को बंद रखने का फैसला कर सकती है। खबर मिली है कि अनलॉक फोर में भी सरकार स्कूल, कॉलेजों को खोलने की मंजूरी नहीं दी है। यह भी कहा जा रहा है कि बड़े शहरों में मेट्रो सेवा को शुरू किया जा सकता है। जल्द ही गृह मंत्रालय विस्तृत दिशा निर्देश जारी कर सकता है। मौसम विभाग के अनुसार बंगाल की खाड़ी में बन रहा लो प्रेशर के कारण झारखंड में 26 व 27 अगस्त को भारी बारिश की संभावना है। मौसम वैज्ञानिक की माने तो 25 अगस्त को बंगाल की खाड़ी में लो प्रेशर बन रहा है, इसका असर 27 अगस्त तक रह सकता है। मैट्रिक और इंटरमीडिएट का सिलेबस में 50 फीसदी तक कटौती। मैट्रिक व इंटरमीडिएट परीक्षा 2021 के परीक्षार्थियों के सिलेबस में 50 से 60 फीसदी तक कटौती हो सकती है। स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग द्वारा गठित कमेटी ने इसे लेकर रिपोर्ट तैयार की है। बता दें कि विभागीय स्तर पर सहमति मिलने के बाद सितंबर में कटौती की घोषणा हो सकती है। इसके बाद नया सिलेबस सितंबर में ही जारी किया जाएगा। बता दें कि मैट्रिक व इंटर परीक्षा 2021 में सम्मिलित होने वाले विद्यार्थियों को बिना स्कूल में क्लास किए ही परीक्षा में सम्मिलित होना पड़ सकता है। मैट्रिक व इंटर का परीक्षा फॉर्म नवंबर माह के अंत तक जमा करने की प्रक्रिया शुरू होने की संभावना है। झारखंड में आज 940 नए संक्रमितों की पुष्टि हुई, जो बोकारो से बत्तीस, चतरा अट्ठाईस, देवघर आठ, धनबाद चौहत्तर, दुमका ग्यारह, पूर्वी सिंहभूम एक सौ सैंतालीस, गढ़वा बयालीस, गिरिडीह अस्सी, गोड्डा पाँच, गुमला ग्यारह, हजारीबाग तैंतीस, जामताड़ा सोलह, खूंटी इक्कीस, कोडरमा चौंसठ, लातेहार तीन, लोहरदगा पाँच, पाकुड़ छः, पलामू सोलह, रामगढ़ उनचालीस, रांची एक सौ साठ, साहिबगंज चौबीस, सरायकेला सोलह, सिमडेगा छः, पश्चिमी सिंहभूम से उनचालीस मिले हैं। झारखंड में कुल संक्रमितों की संख्या इकतीस हजार एक सौ अठारह है, जबकि इक्कीस हज़ार पच्चीस लोग स्वस्थ हुए, तीन सौ पैंतीस की मृत्यु हुई है। भारत में कुल संक्रमितों की संख्या इकतीस लाख चौंसठ हज़ार आठ सौ इक्यासी है, जबकि चौबीस लाख तीन हज़ार एक सौ एक लोग स्वस्थ हुए और अंठावन हज़ार पाँच सौ छियालीस की मृत्यु हो गई। भारत में नए केस उनसठ हज़ार छः सौ छियानवे मिले हैं। सोमवार को पंद्रह मरीज की मौत हुई है, जो जमशेदपुर से दस, दुमका से दो, रांची एक, धनबाद एक, कोडरमा से एक हैं। सोमवार को आठ सौ नवासी मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। एक्टिव केस इस प्रकार हैं: रांची पच्चीस सौ छिहत्तर, पूर्वी सिंहभूम इक्कीस सौ पैंसठ, धनबाद सात सौ पचपन, पलामू तीन सौ तिहत्तर, रामगढ़ तीन सौ बासठ, पश्चिमी सिंहभूम तीन सौ इक्यावन, बोकारो तीन सौ अड़तीस, सरायकेला तीन सौ नौ, हजारीबाग दो सौ बानवे, कोडरमा दो सौ इकतालीस, साहिबगंज दो सौ तैंतीस, लातेहार दो सौ बीस, खूंटी दो सौ अठारह, गिरिडीह एक सौ चौहत्तर, गुमला एक सौ अड़सठ, गढ़वा एक सौ बावन, दुमका एक सौ उनतीस, सिमडेगा एक सौ उनतीस, चतरा एक सौ सोलह, लोहरदगा एक सौ तीन, देवघर एक सौ दो, जामताड़ा अंठानवे, पाकुड़ छियानवे, गोड्डा संतावन मरीज एक्टिव हैं।
तेईस सौ चौवालीस पदों पर फेक भर्ती। केंद्रीय ग्रामीण विकास मंत्रालय के नाम से प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण के लिए योजना पदाधिकारी के पदों पर नियुक्ति संबंधी फर्जी विज्ञापन निकाला गया है। पीआईबी की ओर से इसे ट्वीट कर फेक बताया गया है। पीआईबी फैक्ट चेक ने ट्वीट कर कहा है कि मंत्रालय की ओर से ऐसा कोई विज्ञापन जारी नहीं हुआ है। मुख्यमंत्री और उनकी पत्नी की तीसरी रिपोर्ट निगेटिव। झारखंड के मुख्यमंत्री hemant Soren और उनकी पत्नी कल्पना सोरेन की कोरोना जांच रिपोर्ट आ गई है। दोनों की रिपोर्ट निगेटिव आई है। यह तीसरा मौका है जब मुख्यमंत्री और उनकी पत्नी ने कोरोना की जांच कराई थी। हर बार उनकी रिपोर्ट निगेटिव आई है। मानव तस्करी रोकने के लिए एंटी ह्यूमन ट्रैफिकिंग यूनिट का गठन को मंजूरी। झारखंड में हर साल हजारों बच्चे और लड़कियां मानव तस्करी का शिकार हो रही है। अब झारखंड के भोले भाले लोगों को बहला फुसलाकर मानव तस्करी करने वालों की खैर नहीं होगी। सूबे की hemant Soren सरकार ने ह्यूमन ट्रैफिकिंग में लिप्त लोगों के खिलाफ कार्रवाई का रास्ता साफ कर दिया है। सोमवार को मुख्यमंत्री ने एंटी ह्यूमन ट्रैफिकिंग यूनिट के गठन को मंजूरी दे दी है। बता दें कि राज्य के लातेहार, साहिबगंज, गोड्डा और गिरिडीह में एंटी ह्यूमन ट्रैफिकिंग यूनिट के गठन संबंधी प्रस्ताव को मुख्यमंत्री hemant Soren ने स्वीकृति दी है। दो बच्चों के साथ मां को बेचा, मुख्यमंत्री के आदेश पर रेस्क्यू के लिए निकली गढ़वा पुलिस। मुख्यमंत्री hemant Soren ने गढ़वा जिला के डंडई थाना क्षेत्र के जरही गांव निवासी सीताराम मिस्त्री की पत्नी देवंती देवी व दो बच्चों को उत्तर प्रदेश में बेचे जाने के मामले को गंभीरता से लिया है। मामला संज्ञान में आते ही टीम गठित कर रेस्क्यू करने का निर्देश दिया है। आदेश मिलते ही गढ़वा पुलिस महिला के पति सीताराम मिस्त्री को लेकर रवाना हो गई है। शिबू सोरेन की तबीयत बिगड़ी, मेदांता अस्पताल में भर्ती। झारखंड के पूर्व मुख्यमंत्री, वर्तमान राज्यसभा सदस्य व झामुमो सुप्रीमो शिबू सोरेन को सोमवार की दोपहर मेदांता अस्पताल में भर्ती कराया गया है। अस्पताल के आइसोलेशन वार्ड में अलग कमरे में उनकी देखरेख की जा रही है। मेदांता के critical care head doctor Tapas Kumar Sahu की देखरेख में इनका इलाज चल रहा है। बसों का छः माह का टैक्स होगा माफ। कोरोना संकट काल में बिना कमाई के टैक्स चुकाने की बस संचालकों की समस्या को समझते हुए झारखंड सरकार ने बस ऑपरेटरों के छः महीना का टैक्स माफ करने का प्रस्ताव तैयार किया है। सूत्रों के अनुसार अप्रैल महीना से सितंबर माह तक का रोड टैक्स माफ किया जा सकता है, जिसकी घोषणा एक सप्ताह में की जा सकती है। बता दें कि झारखंड में बस संचालक लंबे समय से इसकी गुहार लगा रहे थे। सोनिया और राहुल गांधी के पक्ष में खुलकर आए झारखंड के नेता। कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष के लिए झारखंड के पार्टी नेता सोनिया गांधी और राहुल गांधी के पक्ष में खड़े हैं। पार्टी नेताओं ने उन्हें पत्र लिखकर और सोशल मीडिया के जरिए सोनिया गांधी और राहुल गांधी के समर्थन में उतर गए हैं। कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष डॉक्टर रामेश्वर उरांव ने कहा, सोनिया गांधी को ही पूर्णकालिक अध्यक्ष बनाए जाने की मांग की है।
वहीं पूर्व केंद्रीय मंत्री सुबोधकांत सहाय, कार्यकारी अध्यक्ष व विधायक इरफान अंसारी, कार्यकारी अध्यक्ष राजेश ठाकुर, विधायक दीपिका पांडे सिंह समेत अन्य नेताओं ने राहुल गांधी को फिर से कमान सौंपने की अपील की है। झारखंड पुलिस चतुर्थवर्गीय कर्मचारी संघ ने ट्रेड रैंक की मांग की। झारखंड पुलिस चतुर्थवर्गीय कर्मचारी संघ ने मुख्यमंत्री hemant Soren से चतुर्थवर्गीय कर्मचारी को ट्रेड रैंक देने की मांग की है। इस संबंध में प्रांतीय अध्यक्ष मनीष कुमार ने सोमवार को बताया कि झारखंड पुलिस चतुर्थवर्गीय कर्मचारी संघ पिछले कई वर्षों से ट्रेड रैंक की मांग करता रहा है। इस विषय पर कई बार अपर मुख्य सचिव गृह, कारा एवं आपदा प्रबंध विभाग से ट्रेड रैंक के संबंध में आवश्यक कार्यकारी करने का अनुरोध। लंबित पेंशन मामलों का निष्पादन शीघ्र करे पलामू उपायुक्त। पलामू उपायुक्त शशि रंजन के कार्यालय वेसम में सोमवार को समाहरणालय संवर्ग के सेवानिवृत्त और मृत सरकारी सेवकों के लिए पेंशन अदालत का आयोजन हुआ। आयोजित किए गए पेंशन अदालत में प्राप्त प्रतिवेदन के अनुसार कुल पाँच मामले की समीक्षा की गई। पेंशन अदालत में आए सभी आवेदन जिला स्थापना शाखा कार्यालय से संबंधित थे। उपायुक्त ने संबंधित विभागीय पदाधिकारी को लंबित मामलों का निष्पादन शीघ्र करने का आदेश दिया। तबलीगी जमात के खिलाफ दर्ज मुकदमा वापस ले सरकार। कांग्रेस विधायक इरफान अंसारी ने तबलीगी जमात के लोगों के खिलाफ दर्ज मुकदमे को वापस लेने की मुख्यमंत्री hemant Soren से मांग की है। उन्होंने पत्र लिखकर मुख्यमंत्री से कहा, मुंबई उच्च न्यायालय की औरंगाबाद पीठ ने स्पष्ट रूप से तबलीगी जमात के विरुद्ध सुनवाई करते हुए स्पष्ट रूप से कहा है कि संक्रमण के नाम पर तबलीगी जमात के विदेशी नागरिकों को बलि का बकरा बनाया गया है। शिक्षा विभाग दो दिन के लिए बंद। माध्यमिक शिक्षा निदेशक जटाशंकर चौधरी के ड्राइवर और बॉडीगार्ड कोरोना पॉजिटिव पाए गए हैं। इसे सोमवार को स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग दो दिन के लिए बंद करा दिया गया है। 26 अगस्त को विभाग के सभी पदाधिकारियों तथा कर्मचारियों की जांच होगी। नेता प्रतिपक्ष मामला में कांग्रेस। झारखंड कांग्रेस ने कहा कि भाजपा के शीर्ष नेतृत्व को झारखंड विकास मोर्चा से भाजपा में गए बाबूलाल मरांडी को नेता प्रतिपक्ष बनाने की जिद छोड़कर पार्टी के ही किसी अन्य अनुभवी विधायक को मौका देने पर विचार करना चाहिए, ताकि राज्य की जनता को नेता प्रतिपक्ष के रूप में ऐसा नेता मिले जो जनता की आवाज़ को सदन के पटल पर ठीक तरीके से रख सके। झारखंड में छत्तीस सौ चालीस पुलिस पदाधिकारी और कर्मी पॉजिटिव, सत्ताईस सौ इकसठ हुए स्वस्थ। झारखंड राज्य में सोमवार तक कुल छत्तीस सौ चालीस पुलिस पदाधिकारी व कर्मी कोरोना पॉजिटिव पाए गए हैं, जिसमें से सत्ताईस सौ इकसठ पुलिस पदाधिकारी व कर्मी स्वस्थ हो चुके हैं। अभी तक पूरे झारखंड राज्य में कोरोना से संक्रमित कुल सात पुलिस कर्मियों की मृत्यु हुई है।
बाईस जिलों में खुलेंगे ई एफआईआर थाना। मुख्यमंत्री मुख्यमंत्री hemant Soren ने सोमवार को तीन अहम प्रस्तावों को मंजूरी दी है। पहले प्रस्ताव के तहत रामगढ़ और खूंटी को छोड़ राज्य के 22 जिलों में ई एफआईआर थाना का सृजन किया जाएगा। दूसरे प्रस्ताव के तहत लातेहार, साहिबगंज, गोड्डा और गिरिडीह में एंटी ह्यूमन ट्रैफिकिंग यूनिट का गठन की योजना है। वहीं तीसरे प्रस्ताव में विश्वविद्यालयों में शिक्षकों और कर्मचारियों के पद सृजन के लिए स्क्रीनिंग कमेटी बनाने की बात कही है। ई विद्या वाहिनी पर अभिभावक 31 अगस्त तक अपना सुझाव दे। राज्य के हाई और प्लस टू स्कूल में पढ़ने वाले छात्र छात्राओं के अभिभावकों से स्कूल खोलने को लेकर राज्य सरकार ने एक बार फिर से सुझाव मांगे हैं। स्कूली शिक्षा व साक्षरता विभाग ने अभिभावकों से पूछा है कि अगर दिशा निर्देश के अनुसार स्कूल खोला जाए तो क्या वे अपने बच्चों को स्कूल भेजेंगे। इसके लिए e Vidya Vahini dot N I C dot in पर अभिभावक इकतीस अगस्त तक अपना सुझाव दे सकते हैं। सदर अस्पताल में डायलिसिस सेवा शुरू। सदर अस्पताल में डायलिसिस सेंटर का उद्घाटन सिविल सर्जन वीवी प्रसाद ने किया। पहले दिन दो मरीजों का डायलिसिस हुआ, वहीं चौदह मरीजों ने अपना रजिस्ट्रेशन कराया है। इस दौरान सिविल सर्जन प्रसाद ने बताया कि अभी दस बेडों की व्यवस्था है, जरूरत पड़ने पर इसे बीस बेड तक किया जाएगा। मनरेगा कर्मचारी संघ ने समिति में कर्मियों को रखने की मांग की। झारखंड राज्य मनरेगा कर्मचारी संघ ने कर्मियों की समस्याओं के समाधान के लिए बनी समिति में अनुबंध कर्मियों को भी रखने की मांग की है। संघ की ओर से इस संबंध में मुख्यमंत्री को ज्ञापन दिया गया है। ज्ञापन में कहा गया है कि मनरेगा कर्मियों की समस्याओं के लिए समिति बनाने का संघ स्वागत करती है, लेकिन इस समिति में अनुबंध कर्मियों का नहीं होना उनकी अपूर्णता को दर्शाती है। वेजिंगो ऐप के माध्यम से घरों तक सब्जी व फल पहुंचाएगा जिला प्रशासन। लोगों के घरों तक ताज़ा सब्जी, फल और खाने पीने की सामग्री पहुंचाने के लिए जिला प्रशासन पहल कर रहा है। इसकी सभी तैयारी पूरी कर ली गई है और 2 सितंबर से इसकी शुरुआत की जाएगी। बता दें कि यह सेवा पूरी तरह ऑनलाइन होगी, जिसके लिए वेजिंगो ऐप डाउनलोड करना होगा। ऐप का निर्माण रांची के कुछ पेशेवर लोगों ने ही किया है। हैवी लाइसेंस रेनुअल के लिए लेना होगा refresher course certificate. Dhanbad DTO Om Prakash Yadav ने बताया कि हैवी लाइसेंस के लिए रेनुअल मोटर व्हीकल एक्ट उन्नीस सौ अट्ठासी में प्रावधान है, जो पूरे भारत में यह लागू है। कोई भी ट्रांसपोर्ट लाइसेंस रिन्यूअल होगा तो ड्राइवर को रिफ्रेशर कोर्स करना पड़ेगा। झारखंड के सभी विश्वविद्यालयों में शिक्षकों के पद का सृजन होगा। झारखंड के सभी विश्वविद्यालयों के लिए hemant Soren सरकार ने खुशखबरी दी है। उन्होंने इस प्रस्ताव को मंजूरी दे दी है, जिसमें राज्य सरकार के सभी विश्वविद्यालयों में शिक्षकों और शिक्षकेतर कर्मियों के पद के सृजन की बात कही गई थी। अब उच्च तकनीकी शिक्षा एवं कौशल विभाग के प्रधान सचिव की अध्यक्ष में एक स्क्रीनिंग कमेटी बनेगी, जो पद के सृजन पर एक रिपोर्ट सरकार को सौंपेगी। धन्यवाद।
यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों को व्हाट्सएप, फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम पर शेयर करें। आप कमेंट में अपना सुझाव दे सकते हैं। Thank you.